नमस्कार बैस्वाती और आप देख रहें MPCJ24 News Express बढ़ते हैं आज की नई और ताज़ा खबरों की ओर सतना से सुप्रेम कोड तक व्यवस्था परिवर्तन यात्रा जबलपूर कमले स्त्रिपार्टी अकिल भारती हिंदू क्रांती पार्टी के राष्ट्री अद्यक्ष ने जबलपूर इंडियन काफी हाउस में पत्रकार्ता वार्ता करती हुए उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी भारत की ववस्था परिवर्तन का राष्ट्री आंदोलन चला भारत के सभी विधी नियम कानूनों की समिक्षा एवं उनका पालन करने के लिए नियाय ववस्था जरूरी है। द्वारा नेने लिया गया। देश की पूरी नियाय ववस्था नेने अपिल कोर्ट फीस तथा बिना जवाब दे। बिना टाइम लिमिट के चल रही अनुचेद। 144 के तहट सभी सिविल एवं नियायक पदाधिकारी उद्वारा उच्चतम नियायले की साहेता से कारे किया जाना भारत के राज्य छेत्र में सभी सिविल और नियायक अधिकारी उच्च नियायले की साहेता में कारे करे। स्टिरी त्रिपार्टी जी ने कहा कि हमारी पार्टी एक्सन में आ चुकी है MBCD24 News Express जबलपूर मध्य प्रदेश राज कुमार यादो की रिपूर्ट इसलिए मध्य प्रदेश का रहने वाला हूं अखिर भारती हिंद करांदिक पार्टी इसलिए मध्य प्रदेश आई रोट से हम काम करते हैं मत्रदेश हाई कोर्ट में हमने अल्रेडी पहले से दे रखा है ये वेवस्ता हम करेंगी यापन हमारा हमने उनको दे रखा है कि हमें इंद करांद की सेना भी बनाएंगों इस भी तीतितित साल से डिग्रिया लेकर अदालत की फैंसला लेकर गूंच रहें उनकी डिग्रिया नहीं पादो तो स्वैंसले का क्या मतलब बाबा कर्मा लड़ा था नाती उसकी डिग्री पार्म करा रहा है तो कमजोर हाई को हमें ताकत बर बनाए हम आसाहियो गांदोलन नहीं चला रहे हैं ना हम सुप्रीम कोर्ट कर बिरोग कर रहे हैं ना हाई कोर्ट कर ना केंजर कार कर ना राजसर कर रहे हम साहियो गांदोलन कर रहे हैं क्योंकि हम इसके लिए पे करते हैं हम जनता भी है तो तो इसकी समस्या सुनी जा सकती है। सुप्मीम पोर्ट से पुछा जा सकता है कि भाई हमें एक साल में नहीं चाहिए। तुमको क्या साधन चाहिए। इंडियन यूनाइटड प्रिपल्ट कर्टी जी बता है आज आप लोगने बैठा कायोजन किया। जी आप परस का मूद्स्ट के अथा। और किस एजन्द पे लेकर आज आए आपने पत्रा रांत दिए। पूरी भारत वर्फ में जितने भी पूल की अभाना होती है। प्रतेग में पक्षकार होती है। अर पूरे कोंगों में पक्षकार ही सब्भर करता। सब को मालूम है कि आज के देशनी करोड़ों प्रकड़ हैं जिनके कारण पक्षितार परिसान होता है परंथ उनके कोई यह नहीं सुद्बाता कि इनकी पर्फानियों को कंग्रेसे किया है इनी सब बातों को लेकर के हिंद एक्रांथ पार्टी का रिश्चिसन करवाए गया और उन्हों को नियाई दिलाने के लिए एक यह प्रयास कर रहे हैं अब बात आ रहे थी कि राजस समामलो के कहा जातों कोट में विदिसम्मत मयाय तो होता है परंतों राजस में विदिसम्मत मयाय नहीं होता है उसकी बज़े केवल यही है कि जो भी आजस्व में अधिकारी है उनको जो नालिज है वो केवल कितावी नालिज है जब कोई प्रगान आता है जिस पक्षकार जाता है जिस प्रकद के आता है वो कोई किताब उठाते हैं पढ़ते हैं और जो वकील आपस में दलिल देते हैं उ तो आप ही बेख मेंदई और गएकर ऍजी पहाई नहीं पहाई मत्orkal नहीं करे मैं तो अपने कम Byदी संबत⋅ कर सकता है कि उसी को लेकर कि हम थोंगे अजए अदर समें में या पूर identific भारत वर्वारश में। का अम कि आपके क्याई अजिकार हैं पलकिकने अप्गी को यह शुक्ता नहीं है तो हम जागरुता प्रियाद्स खेएंगा वर्ष आप करेंगे, कारवाना यहाजित करेंगे, और उनको भुला कर उनके उद्देशों को और सब बताएंगे. जो जो जिस डिग्री में पढ़ाई किया है, उसे वो काम दिया जाए. एक डॉक्टर को बिल्डिंग बनाने के लिए न बोला जाए, और एक इंजिनियर को ऑस्पिडल में लाज़ करने के लिए करणाएं. MBA करके, कितिहास पढ़के या B.E.T करके, आप कलेक्टर बंगते हैं, IS होते हैं, या तैसलदार होते हैं, नय तैसलदार होते हैं. आप कानून की पढ़ाई के किये नहीं, विदी की जानकारी आग को नहीं है, तो आपके पास मजिश्ट्रेडियल पावर क्यों? आप जब विदी की पढ़ाई ही नहीं किये, तो आप को उसका ज्यान कैसे होगा, इसलिए केस बढ़ रहे हैं, लोग परिशान हो रहे हैं, जनता परिशान है, आपने एक सवाल किया है, जबलपुर में ऑफिस क्यो डालना है, जबलपुर ऑफिस इसले डालना है, कि जो जन सातमा भी कैसे कह सकते है कि बीजी की पढ़ाई ना कनेवाले ढाले कानुपिस्ञ में गाये, कानुपिस्ञ में की ओ टालना ही, यह तो आपकी डिग्री पताएगि, जो महाँ पदस्ञ है, यह जाच का विशह है, और यह जाच करवाने का काम कानून यह यहासन का है, आज Стन पर क्लेक्टर है उनका एजुकिशन क्या है वो लॉकर के आए या MBA किये है या कॉमर्सिब हैमे किये है या IIT है यह तो उनकी डिगरी बताएगी लेकिन यह करने के बाद क्लेक्टर बनता है कि नी बनता सवाल यह है और अगर ऊप एक सपोर्टिंग के लिए कौुण सा ऐसा वयक दिया जाता है जो जिसको पास विधि का घ्यान और एक तैसलिदार नैब को सिद्धिय का पावर रोता है वहां पे कौन वकील है जो उसको बताते हैं के इस धारा में यह काम कर रहा है यह प्रेड़ना आप लोगों को कहा से आई कि इस चीज को आप लोगों को आगे आपने बढ़ाया है वर्तमान परिस्तितियां जो कहती हैं कोट में इदरे केस पढ़े हुए हैं लोग परिशान है दिख रहा है और जो दिखता है उसी पे तो काम होता है यह सब पढ़े लिखें लोग हैं हम लोग सब अपना पूरा भारत के लिखता है